So good morning friends, welcome to my channel EDWARD's WING. And आज की वीडियो में हम taxonomy of Fishes जो है उसके बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले जो है तीन चार लेक्चर जो है fisheries science के ऊपर ऑलरेडी हमारे चैनल पर अपलोडेड हैं, देख सकते हैं। ये टॉपिक जो है आपको Jkssb के आने वाले डेप्यूटी inspector का जो exam है फिशरीज़ का और या fisheries Inspector का जो exam है उसमें ये टॉपिक जो है आपको काम आने वाले हैं। उसके अलावा जितने भी नेशनल और इंडियन लेवल की जितने भी फिशरीज़ लेवल के exam हैं जिनकी fisheries science की बुनियाद रहती है, तो उनमें भी जो है ये टॉपिक आपको काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो taxonomy of Fishes. तो फ़िश कहता है कि फ़िश जो है प्रोटीन के लिए एक एक्सीलेंट सोर्स है और जितना मीट में प्रोटीन मिलता है उसके बराबर बराबर तकरीबन आपको एक फ़िश के अंदर भी प्रोटीन मिल सकता है, चाहे क्वांटिटी में देखें चाहे क्वालिटी में, ठीक है। उसके अलावा कहता है कि फ़ैट भी इसमें काफ़ी ज़्यादा मतलब मात्रा में मिलता है और जो कि आपको एनर्जी प्रोवाइड करता है। लेकिन ये चीज़ जानकर आपको हैरानी होगी कि ये जो फ़िश का फ़ैट होता है इसको ईजिली बॉडी डाइजेस्ट कर सकती है। तो जो दूसरे फैट्स रहते हैं ऑयल में, बटर में, वो बॉडी डाइजेस्ट नहीं कर पाती, इसकी वजह से बीमारियां लगने लगती हैं। लेकिन जो फ़िश का फ़ैट रहता है ये बॉडी जो है ह्यूमन बॉडी उसको ईजिली डाइजेस्ट कर सकती है, जिसकी वजह से कोई प्रॉब्लम नहीं होती और उल्टा हमें हमारी बॉडी को एनर्जी जो है वो मिलती है, ठीक है। मैरीन फिशेज जो है कहता है कि आयोडीन और फॉस्फोरस का भी काफ़ी अच्छा सोर्स है। आयोडीन आपको पता है काफ़ी अच्छा एक हमारा प्रोडक्ट है जो कि हमें काफ़ी चीज़ों में, काफ़ी बीमारियों में काम आता है। इवन कैंसर थेरेपी में आयोडीन आयोडीन होता है, गाइटर वगैरह में जो है यहाँ पर भी रियायत जो है आयोडीन से मिलती है। फॉस्फोरस जो है ये भी इम्पॉर्टेंट है। और साथ ही साथ कहते हैं कि आयरन और कैल्शियम जो है इसमें वो हालांकि कम मिलता है, ये यहाँ पर हम डीमेरिट देख सकते हैं। लेकिन एक चीज़ में एक फ़िश के अंदर इतना कुछ मिलना जो है ये भी बहुत बड़ी बात है, ठीक है। उसके बाद फ़िश जो है दो तरह की फ़िश रहती हैं, फ़िश वर्टिब्रेट फ़िश रहती हैं या फिर शेल फिश रहती हैं। फ़िश जो वर्टिब्रा होती हैं वो ऐसी फिशेज हैं जिनके ऊपर स्केल्स, जिनकी बॉडी के ऊपर स्केल्स मौजूद होते हैं। और सेल फिश, शेल फिश जो होती है उनके ऊपर स्केल्स नहीं होते, बल्कि कुछ तरह के शेल रहते हैं, उनको हम शेल फिश बोलते हैं। वो इनवर्टिब्रेट्स मोस्टली होती है, ठीक है। अब कहते हैं कि एक फ़िश जो है उसको कैसे आप डिटरमाइन करेंगे कि उसकी सबसे अच्छी क्वालिटी की फ़िश कौन सी है, तो कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं जो कि आपको पहचान करवाने में मदद करते हैं कि कौन सी फ़िश जो है वो अच्छी है क्वालिटी में, खाने के काबिल है और जो हमें ज़्यादा तादाद में प्रोटीन और एनर्जी देगी। तो उसके लिए कुछ हैं क्राइटेरिया, जैसे कहता है कि जो फ़िश जिसकी ऑर्डर जो है यानी स्मेल जो है वो उतनी ज़्यादा गंदी ना हो, ठीक है, मतलब नॉर्मल स्मेल हो, वो फ़िश जो है वो अच्छी मानी जाती है। उसके बाद आइज़ जो है जिस फ़िश की वो क्लियर हो और बड़ी बड़ी हो, श्रंक ना हो, वो फ़िश जो है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की मानी जाती है। जिसकी स्किन जो है वो काफ़ी शाइनी हो, चमकीली हो और टाइट हो, वो भी अच्छी फ़िश मानी जाती है खाने के लिए। और जिस फ़िश के गिल जो हैं वो ब्राइट रेड कलर के हों, वो फ़िश भी अच्छी मानी जाती है। और जो फ़िश जो है वो फर्म हो, इन सारे कैरेक्टरिस्टिक जो है फीचर्स जो हैं ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं एक अच्छी क्वालिटी की फ़िश के, ठीक है। तो जिस फ़िश में आपको ये सारे फीचर्स मिले इसका मतलब कि वो फ़िश जो है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, आप उसे आराम से खा सकते हैं।
उसके बाद कॉम्पोजिशन अगर हम देखें कि एक फ़िश के अंदर क्या क्या पाया जाता है और कितनी तादाद में पाया जाता है, तो उसको कॉम्पोजिशन और न्यूट्रिटिव वैल्यू हम कहते हैं। आ, सबसे पहले तो प्रोटीन अगर देखोगे तो कुछ परसेंटेज जो है प्रोटीन की रहती है, जहाँ पर इसका मीट कंटेंट होता है, मीट कंटेंट जो होता है उसके अंदर जो है प्रोटीन जो है वो देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद फ़िश प्रोटीन कंसनट्रेट जो है ये भी एक चीज़ जो है फ़िश के मीट के अंदर पाई जाती है। इसको हम फ़िश फ्लोर भी कहते हैं और ये डिहाइड्रेटेड एंड डीफैटेड फ़िश जो हैं उनसे हमें मिलता है। और ये ब्रेड और दूसरी जो सीरियल प्रोडक्ट्स जो रहते हैं जो इंसान खाते हैं उसके अंदर एज ए सप्लीमेंट जो है इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसके बाद फैट कंटेंट की बात करें तो फैट फैट कंटेंट काफ़ी कम होते हैं, ठीक है। लगभग अगर आप देखोगे बटर फिश, कैट फिश में लगभग 11 से 20 परसेंट तक फैट कंटेंट होते हैं। नॉर्मली ये फैट कंटेंट यही बीस, पंद्रह से बीस परसेंट की तादाद में ही जो है फैट कंटेंट इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। और शेल फिश जो होती हैं इसमें सबसे कम फैट जो है वो पाए जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद वाटर और एक्सट्रैक्टिव की बात करोगे तो काफ़ी ज़्यादा वाटर कंटेंट फिश के अंदर आपको मिलता है, जो कि अच्छा रहता है किसी भी ह्यूमन बीइंग के लिए जो उसको कंज्यूम कर रहा है। और उसमें एक्सट्रैक्टिव जो होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं। ये भी एक अच्छी चीज़ जो है जो कि फिशेज़ में पाई जाती है। उसके बाद कार्बोहाइड्रेट की बात करोगे तो कुछ कार्बोहाइड्रेट भी जो है यहाँ पर मौजूद होते हैं ग्लाइकोजन की फॉर्म में। स्वीट टेस्ट जो होता है, कहता है कि शेल फिश जो होती हैं कुछ उनका वो ग्लूकोज की वजह से ही होता है और ये ग्लूकोज जो है ये कार्बोहाइड्रेट की ही एक फॉर्म है जो कि बनाया जाता है कि एंजाइम जब ग्लाइकोजन के ऊपर एक्शन करता है तो उससे ग्लाइकोजन कन्वर्ट होकर ग्लूकोज में जो है कन्वर्ट हो जाता है, वो कार्बोहाइड्रेट का सोर्स बनता है, ठीक है। उसके बाद मिनरल कंटेंट जो है वो भी पाए जाते हैं। एडिबल ऑयल फ्लैश जो रहती है इनकी मीट की, वो उसमें मिनरल काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं मीट के मुकाबले। इनकी जो एडिबल ऑयल फ्लैश रहती है यानी ऑयल जो है उसमें ज़्यादा मिनरल कंटेंट पाए जाते हैं। और जो शेल फिश रहती है उसमें दो गुना ज़्यादा मिनरल रहते हैं दूसरी फिशेस के मुकाबले अगर आप देखोगे, ठीक है। एंड इसके अलावा विटामिन्स की बात करें तो फिश फैट फिश जो होती है उसमें विटामिन ए भी मिलता है other than the lean fishes, ठीक है। लीन वैरायटीज़ के मुकाबले जो फैट फिशेस होती है उसमें विटामिन ए जो है ये आपको देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद फैट कंटेंट के बेस पर फिशेस को बांटा जाता है। लीन फिश वो होती है जिसमें फैट कंटेंट लगभग दो परसेंट या दो परसेंट से नीचे जो है वो आ, मिलता है। और मीडियम फैट फिशेस जो होती हैं जिसमें दो से पाँच प्रतिशत प्रोटीन मिलता है, और फैट फिशेस होगी जिसमें आपको पाँच प्रतिशत से ज़्यादा जो है प्रोटीन मिलता है, ठीक है। साल्मो मैकेरल्स जो है ये फैट फिशेस हो जाती हैं जिसमें आपको पाँच परसेंट से ज़्यादा फैट कंटेंट मिलता है, ठीक है। इसके बाद अब चलते हैं टेक्सोनॉमी पर। सबसे पहले फ़िश का अगर देखोगे तो होल और राउंड फिश जो है ये एक कैटेगरी रहती है फिशेस की। कहते हैं कि ये वो फॉर्म है जिसमें फ़िशेस जो हैं मार्केट में आपको ज़्यादातर जहाँ पर आप मार्केट में जब जाते हो तो पूरी पूरी फ़िशेस वहाँ पर आपको पड़ी हुई दिखी मिलती हैं, पैक्ड नहीं होती हैं, जब खुली हुई रखी हुई होती हैं। वो फ़िश देखने में तो आप लोगों की पूरी फ़िश है, उसको काटा नहीं गया होता, वैसी की वैसी होती है जैसे समंदर से पकड़ कर लाई गई होती है। फ़र्क इतना रहता है कि वो बस ज़िंदा नहीं होती, वो मरी हुई फ़िश होती है, ठीक है।
तो ये वो फॉर्म है फ़िश की जिसमें फ्लैश जो है वो डिस्ट्रीब्यूट की जाती है लोकल फ़िश मार्केट्स में, स्टॉल में। ये होल और राउंड फ़िश होती है, ये फ़िश की फॉर्म में ही होती है क्योंकि ये वाटर से आती है, डायरेक्ट उठाकर पानी से इधर लाया जाता है, लेकिन ये ज़िंदा नहीं होती, इसको हम कहते हैं होल आर राउंड फ़िश, ठीक है। उसके बाद ड्रॉन जो है ये एक कैटेगरी है। अब ड्रॉन कैटेगरी को अगर आप देखोगे तो ड्रॉन कहता है कि ये भी एक होल फिश की तरह ही होती हैं, लेकिन इनके एंट्रेल्स जो होते हैं ये हटा दिए जाते हैं, ठीक है। एंट्रेल हो गए आपकी अंतड़ियाँ जिनको हम कहते हैं, ठीक है। अंतड़ियाँ जो हैं, अंतड़ियाँ हिंदी जो है थोड़ी भूल गई है, प्लीज़ स्पेलिंग देख लीजिएगा। अंतड़ियाँ निकाल कर जिस फ़िश की वो मार्केट में रखा जाता है फिर बेचने के लिए, उन फिशेस को हम ड्रॉन फिशेस कहते हैं। होल अराउंड फिश की तरह ही होती है, बस इनकी एंट्रेल्स जो होती हैं अंतड़ियाँ निकाली जाती है, ठीक है। इनको बनाने का तरीका बिल्कुल वैसा ही रहता है जैसे आप होल अराउंड फिश को बनाते हैं, ठीक है। बस फ़र्क ये है कि इनकी अंतड़ियाँ नहीं होती, ठीक है। और कहते हैं कि मोस्ट फ्रोज़न फ़िश जो हैं आज मार्केट में अगर आप देखोगे तो फ्रोज़न फ़िश जो है वो अवेलेबल रहती हैं सुपर मार्केट में, जिनको कभी भी आप पैकेट से निकाल कर जो है वो आप बना कर खा सकते हैं। टाइम पीरियड जो है इतना कम नहीं होता, इनका काफ़ी ज़्यादा शेल लाइफ रहती है। तो ये जो फ्रोज़न फिशेस की फॉर्म में जो सुपर मार्केट में आपको फ़िशेस मिलती हैं वो इन्हीं ड्रॉन की फ़िशेस की फॉर्म में आपको मिलती है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट है आपकी ड्रेस और पैन ड्रेस फ़िश जो है रहती हैं। इनकी क्या होती है, ये फ़िश वो होती हैं जिनके स्केल्स जो होते हैं वो निकाल दिए गए हैं। आप बॉडी पर देखोगे स्केल्स जो हैं इसके बिल्कुल निकाल दिए जाते हैं। और कई बार अगर आप देखोगे इसका हेड, टेल और फिन्स जो होती है, यानी हेड, टेल और ये जो फिन्स हैं ये भी रिमूव करके सिर्फ ये वाला पोर्शन जो है बीच का इसको बेचा जाता है। तो इन तरह की फ़िश को हम कहते हैं ड्रेस्ड और पैन ड्रेस्ड फिशेस, ठीक है। नेक्स्ट आपकी बटरफ्लाई फिलेट्स फिशेस हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट आपकी बटरफ्लाइड फिलेट्स हैं। इसमें आप देखोगे तो फ़िश की जो है ये जो बैकबोन वाली साइड, ये जो बैकबोन जा रही है इसको टच नहीं किया जाता, फ़िश को इस एंड से काटा जाता है और ये जो बीच वाला पोर्शन रहता है इसके थ्रू जो है फ़िश के दोनों साइड जो है ऊपर और लोअर वाला ये एक दूसरे के साथ अटैच रहती हैं। इस तरह की फ़िशेस को जो है वो बटरफ्लाइड फिलेट्स कहा जाता है, ठीक है। एंड नेक्स्ट आपकी आ गई फिलेट्स। फिलेट्स में क्या होता है कि देखिए फ़िश जो है फ़िश के बीच में तो हड्डी है, आपको पता है इस तरफ हड्डी रहती है, ये जो इस तरफ वाला पोर्शन रहता है या हड्डी के इस हड्डी या हड्डी के इस तरफ वाला पोर्शन या हड्डी के उस तरफ वाला जो बोनलेस पोर्शन रहता है जहाँ पर बोन्स नहीं ज़्यादा मिलती देखने को मिलती, सिर्फ उन पार्ट्स को रिमूव किया जाता है और उनको हम फिलेट फिश कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपकी नेक्स्ट आ गई स्टीक कैटेगरी आती है। स्टीक कैटेगरी में जब फिशेस को ऐसे स्लाइसेस में काट दिया जाता है और इस स्लाइसेस को आगे आगे सर्व किया जाता है तो इन स्लाइस टाइप फिशेस को जो है हम कहते हैं स्टीक्स, ठीक है। और जनरली नॉर्मली आपकी जो है ये बोनलेस फिशेस जो रहती हैं उनमें ही जो है ये चीज़ पॉसिबल रहती है, ठीक है।
उसके बाद है लाइव फ़िश। उसके बाद काफ़ी कैटेगरीज की फ़िश की और भी हैं। तो फिशेज जो है अलग अलग कैटेगरीज में बेची जाती हैं। एक तो लाइव फिशेस है, यानी ज़िंदा मछली जो है बेची जाती है, पानी में ही डाल के आपको दिल जाएगी, घर में आप पालिए खाइए, ये आपकी मर्ज़ी है। तो इस तरह के फ़िश को लाइव फ़िश कहा जाता है, ठीक है। दूसरी आपकी कैटेगरी आती है डी बोन्ड फ़िश, ठीक है। डी बोन में है कि हड्डियाँ तो कोई खाता नहीं, आपको पता है, मछली हो या कोई भी हो, हड्डी नहीं खाना पसंद करता कोई। तो ये फिशेज जिसमें हड्डी निकाल कर जो है बाकी जो फ्लैश रहती है इसकी, उसको आगे मार्केट में बेचा जाता है, ठीक है। यहाँ पर बोन्स जो है उसको रिमूव करके बेचा जाता है, उनको डी बोन्ड फिशेज कहते हैं। देन है आपकी स्टिक फिशेज आती हैं। स्टिक में कहता है कि हमने पीछे पढ़ा भी फिलेट्स और स्टिक की फॉर्म में जो रहती हैं आपकी, उनको फर्दर जो है हम काट कर ऐसे स्टिक्स की फॉर्म में जो है, जो मीट बचता है इसका, उसको स्टिक्स की फॉर्म में जो है वो ऐसे बनाकर आगे ये फ्रोज़न फॉर्म में करके फिर उसको हम बेचते हैं, जो कि बिल्कुल पैकेट से निकाल कर खाने के काबिल होती है, ठीक है। Ready to cook, sorry packet से निकाल कर बना कर खाइए, कच्ची नहीं खानी है, ठीक है। एंड आखिर में आपकी फ्लेक्ड फिशेस होती हैं। इसमें क्या होता है कि बोन को बिल्कुल अलग, बोन को अलग किया जाता है एंड मीट को अलग किया जाता है, और मीट जो है उसको क्रश करके जो है फिर उसको आप किसी भी फॉर्म में जो है कन्वर्ट कर सकते हैं, चाहे आप बॉल्स बनाइए, उसकी केकियाम बनाइए या लुम्पिया बनाइए, किसी भी तरह से आप उसको कंज्यूम कर सकते हैं। जैसे आप के एफ सी में देखोगे तो चिकन की बात अगर हम कर रहे हैं, इसी तरह फ़िश की भी होगी। चिकन में आप देखोगे तो उसको अलग अलग शेप्स में चिकन आपको मिलता है, तो वो उस तरह से तो चिकन अवेलेबल होता नहीं है। तो हड्डियों से क्या किया जाता है, मीट को बिल्कुल अलग करके उसको ग्राइंड किया जाता है, क्रश करके ग्राइंड करके उसको फिर से फ्रोज़न किया जाता है, जिस तरह की भी शेप जो है उनको चाहिए रहती है, ठीक है। चाहे बॉल्स बनाने हैं, चाहे गोल गोल बॉल बनाइए, चाहे आप उसको एक फ्लैट शीट की तरह बनाइए, तो इस तरह को हम कहते हैं फ्लेक्ड। उसके बाद नेक्स्ट हम फ़िश की प्रिजर्वेशन के ऊपर आएँ तो अलग अलग तरीके हैं जिसमें फ़िश को प्रिजर्व किया जा सकता है। सबसे पहले तो ड्राइंग मेथड है, यानी फ़िश को सुखाना, ठीक है। जो भी फ़िश आपने हासिल किया उसको सुखाना, और सिंपली अगर आप देखोगे तो सन ड्राइंग जो है वो इनफ रहती है, यानी धूप में आप रख दीजिए उस मछली को कुछ दिनों तक, उसके बाद जो है वो प्रिजर्व हो जाएगी, काफ़ी दिन तक आप उसको खा सकते हैं। दूसरा है स्मोकिंग का, यानी फ़िश को स्मोकिंग चैम्बर्स में रखना, वहाँ पर धुआं जो है वो इनके ऊपर डाला जाता है और उसके थ्रू इसको प्रिजर्व किया जाता है। लेकिन कहता है कि जो इस तरीके से स्मोकिंग से जो फ़िश जो है वो बनाई जाती है, उनको प्रिजर्व किया जाता है, उनकी शेल लाइफ जो है, ठीक है, it is life, shelf life जो है वो कुछ दिन तक ही होती है, क्योंकि वो पूरी तरह से जो है ड्राई नहीं होती। तो शेल लाइफ जो स्मोकिंग फ़िश की वो कम होती है, ठीक है। स्मोक फ़िश जो होती है इनको हम तिनापा के नाम से जानते हैं। तो वो टिनापा फिशेज कौन सी होती हैं, तो जो स्मोकिंग के थ्रू प्रिजर्व की जाती है। और कहता है कि तंबम, सिलितासा, तुनसोए, लेपर्ड, सेलिंसा, बांगूस, ये सारी एग्जाम्पल हैं उन फिशेज़ की जिनको आप स्मोक्ड कर सकते हैं, यानी तिनापा में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद तीसरी है फ्रीजिंग है। फ्रीजिंग में आप, आप फ्रीजेस वगैरह में इनको डालते हैं और डीप फ्रीजर्स में डाल के इनको फ्रीज़ कर देते हैं। इससे कहते हैं कि क्वालिटी जो रहती है उसमें तो कुछ हम नहीं कहेंगे कि उसमें कोई बदलाव नहीं आता, क्वालिटी तकरीबन वैसी की वैसी ही रहती है, या इवन क्वालिटी कम भी हो जाती है कभी कभी, लेकिन क्वालिटी जो है वो उसकी वैसी रहेगी, ठीक है। क्वालिटी है दिस क्वांटिटी।
ठीक है। तो क्वांटिटी वैसी की वैसी रहेगी, क्वालिटी जो है उसमें वैसी की वैसी रहेगी या तो उसमें कम भी हो सकता है, ये चीज़ है, ठीक है। उसके बाद है कैनिंग। कैनिंग में क्या किया जाता है, फिशेज़ को लगभग 110 से लेकर 160 डिग्री के टेम्परेचर तक जो है इसको फ्रोज़न प्रोसेस किया जाता है और फिर उसको एयर टाइट कंटेनर्स जो रहते हैं उसमें बिल्कुल सील कर दिया जाता है और उसके बाद उसको बेच दिया जाता है मार्केट में डालने के लिए। तो इस प्रोसेस को हम कैनिंग कहते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद आखिरी टॉपिक जो है वो है आइडल कैरेक्टरिस्टिक फिशेस के, कि कौन सी फ़िश जो है अच्छी है उसके क्या कैरेक्टरिस्टिक हैं, कौन सी फ़िश बुरी रहती है उसके क्या कैरेक्टर्स हैं। तो अच्छी फ़िश को अगर आप देखोगे तो फुल और क्लियर आइज़, जैसा कि हमने शुरू में भी पढ़ा, वो अच्छी फ़िश मानी जाती है। जिसकी स्किन ब्राइट रहती है वो अच्छी फ़िश रहती है। स्केल्स काफ़ी टाइट पैक्ड हों वो अच्छी फ़िश मानी जाती है। गिल्स जो है इसके ब्राइट रेड हों वो भी अच्छी फ़िश मानी जाती है। फर्म एंड इलास्टिक फ्लैश जो है स्किन, चमड़ी जो है वो फर्म हो और काफ़ी इलास्टिक हो। Doesn't keep a dent when press, ठीक है। फिंगर से अगर आप उसको प्रेस करो उसमें डेंट वगैरह ना पड़े, वो फिश अच्छी रहती है। उसके बाद fresh smell both inside and gill, ठीक है, स्मेल जो है उसकी काफ़ी फ्रेश लगती है। और शिफ्टी बॉडी जो है, स्टीफी बॉडी, ठीक है, स्टीफी हो, इतनी ज़्यादा सख्त ना हो, तो वो अच्छी फ़िश मानी जाती है। और बैड फिश आपकी वो रहती है जिसकी आइज़ जो है वो क्लाउडी हो, रिंकल्ड हो या फिर सूजी हुई है। तो श्रंक आइज़ वाली फिशेज जो रहती हैं आपकी वो अच्छी नहीं होती। जिनकी स्किन जो होती है वो डल स्लीमी होती है वो भी अच्छी नहीं रहती। जिनकी स्केल्स जो होते हैं वो ढीले डाले होते हैं वो भी अच्छी नहीं होती। जिनके गिल्स जो हैं वो येलोइश ग्रे या ब्राउन कलर के होते हैं वो भी अच्छी फिश नहीं मानी जाती। और जो कि जिनके कहते हैं फिंगर प्रिंट्स जो होते हैं सॉफ्ट एंड फैबल फ्लैशेस जो होती हैं और जिनके फिंगर प्रिंट्स जो हैं वो वैसे के वैसे ही रहते हैं, वो अच्छी फिशेज नहीं रहती। उसके बाद जो है स्मेल जिनकी बकवास सी हो वो भी अच्छी फिशेज नहीं रहती। और जो पानी में होल फिशेज जो फ्लोट करती हैं पानी में वो भी आप खा नहीं सकते अभी ऐसे, ठीक है। तो ये करेक्टरिस्टिक फीचर्स रहते हैं जिसमें आप पहचान सकते हैं कौन फिश अच्छी है कौन सी फिश बुरी है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपकी टेक्सोनॉमी के अंदर आती हैं। I hope आप लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा होगा। आगे भी इस चैनल के साथ बने रहेगा। फिशरीज़ के लेक्चर्स जो हैं ये कंटिन्यूसली इस पर हम डालने की कोशिश करते रहेंगे और बाकी जो है हम आने वाले वक्त में इसको और डिस्कस और दूसरे टॉपिक्स जो हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। Thank you, have a nice day.